सुविशाल गच्छाधिपति पूज्यपाद आचार्य देवेश श्री दौलत सागर सुरीश्वर जी महाराजा के जन्म शताब्दी महोत्सव के उपलक्ष्य में क्रांतिकारी प्रवचनकार श्वेतांबर मूर्ति पूजक तपोगच्छीय सुविशाल सागर समुदाय के गौरव पूज्य पन्यास प्रवर श्री विराग सागर जी महाराज द्वारा Virag Kranti Vani का हृदय भेदी धारदार प्रवचन जिन शासन जिंदाबाद।
जय गिरिराज आदिनाथ, जय गुरुदेव। पुण्य और पाप, बचपन से हम ये दो शब्द सुनते आए। कभी हम जब बचपन में झूठ बोलते थे, हमारी मम्मा हमको कहती थी कि बेटा झूठ नहीं बोलना, पाप लगता है, बेटा चोरी नहीं करना पाप लगता है, गुस्सा नहीं करना पाप लगता है, झूठा नहीं छोड़ना पाप लगता है। कभी हम पानी से खेलते थे, बार बार लाइट चालू बंद करते थे, कभी हम पतंग उड़ाते थे, कभी हम ज्यादा टीवी देखते थे, वीडियो गेम खेलते थे, जो भी कुछ करते थे, हर बार हमें कहा जाता था कि ये पाप है, पाप है, पाप है। देखो, सच बोलने से पुण्य मिलता है, थाली धोकर पीने से पुण्य मिलता है, किसी गरीब को सहाय करो आपको पुण्य मिलता है, भगवान की पूजा करो आपको पुण्य मिलता है, आप आज नौका से चौयार करो आपको पुण्य मिलता है, आप गुरु वंदना करो आपको पुण्य मिलता है। या तो हमने पाप सुना है या तो हमने पुण्य सुना है। आप अच्छा करोगे तो ये पुण्य है, आप गलत करोगे तो वो पाप है। और ये जो पुण्य पाप पुण्य पाप पुण्य पाप, ये हम दो शब्द सुनते हैं, लेकिन उसकी जो चतुर्भंगी जो है, उसके जो फोर डिविजन्स जो है, वो समझना बहुत जरूरी है। पुण्य और पाप के भी चार प्रकार है और इन चार प्रकार को हमें सुनना, हमें समझना है। जैसे कि एक ऐसा पुण्य कि पुण्य के उदय काल में हम वापिस उस पुण्य से हम नया पुण्य उपार्जन करें। पुण्य से पुण्य, ये पहला प्रकार है। एक ऐसा पुण्य कि पुण्य के उदय काल में हम नया पाप उत्पन्न करें, तो ये दूसरा विभाग हुआ। पुण्य से पुण्य पहला विभाग, पुण्य से पाप ये दूसरा विभाग हुआ। तीन नंबर में आता है कि ऐसा पाप कि जिससे हम नया पुण्य उपार्जन करें, यानी कि पाप से पुण्य, ये तीसरा प्रकार हुआ। और नंबर चार है एक ऐसा पाप कि जिससे हम नया पाप उत्पन्न करें, यानी कि पाप से पाप। मैं आपको बराबर डिटेल में समझाता हूं आज। पुण्य से पुण्य, इसे कहते हैं पुण्यानुबंधी पुण्य।
पुण्य से पाप, इसे कहते हैं पापानुबंधी पुण्य। नंबर तीन, पाप से पुण्य यानी कि पुण्यानुबंधी पाप। और नंबर चार, पाप से वापस नया पाप यानी पापानुबंधी पाप। लास्ट के जो शब्द है उसका अर्थ हमें पहले लेना है और पहले का जो शब्द है उसका अर्थ हमें लास्ट में लेना है। पुण्यानुबंधी पुण्य यानी कि ऐसा पुण्य जिसका अनुबंध पुण्य में हो, पुण्य अनुबंध is equal to पुण्यानुबंधी पुण्य, पुण्य का अनुबंध कराने वाला पुण्य, उसे पुण्यानुबंधी पुण्य कहते हैं। पापानुबंधी पुण्य, पाप का अनुबंध कराने वाला पुण्य के जिससे हम नया पाप उपार्जन करते हैं, नया पाप का अनुबंध करते हैं, ऐसे पापानुबंधी पुण्य। नंबर तीन, पुण्यानुबंधी पाप यानी कि ऐसा पाप के जिसका अनुबंध पुण्य में हो। पाप के उदय काल में भी अगर हम कुछ नया अच्छा अच्छा काम करते हैं तो वो अनुबंध जो होता है पुण्य का अनुबंध हो रहा है और इसीलिए उसे कहते हैं पुण्यानुबंधी पाप। और नंबर चार, पाप से वापस नया पाप यानी कि नया पाप का अनुबंध कराने वाला पाप, इसलिए उसे कहते हैं पापानुबंधी पाप। ऐसा पाप के जिसका अनुबंध वापस नए पाप में रूपांतरित हो रहा है। एग्जाम्पल से हम सुनेंगे तब हमको ये बराबर दिमाग में उतरेगा कि हम चार में से हमारा पुण्य कौन सा, हमारा पाप कौन सा है। पापानुबंधी अरे पुण्यानुबंधी पुण्य ये सबसे फर्स्ट नंबर में है। पुण्यानुबंधी पुण्य, पुण्य के अनु पुण्य के उदय काल में भी वापस नया पुण्य उपार्जन करना। जैसे कि श्रीपाल महाराजा की बात अगर हम करें, श्रीपाल महाराजा के जीवन की घटना, हाँ ठीक है, उनको कोढ़ रोग हो चुका था और वो कोढ़िया थे, लेकिन सिद्धचक्र भगवान की आराधना करने से और जो भी अभिमंत्रित वो नवन जल और अपने शरीर के ऊपर छिड़काव करने से और उनका वो कोढ़ रोग दूर हो गया। और उसके बाद उन्होंने सिद्धचक्र भगवान की जो आराधना है उन्होंने इतने दिल से की है, मन वचन काया की एकाग्रता से, जिसको प्रणिधान कहते हैं, और प्रणिधान पूर्वक उन्होंने सिद्धचक्र भगवान की जो साधना की उसके प्रभाव से देखो नौपद भगवान, सिद्ध चक्र में नौ पद होते हैं, अरियन, सिद्ध, आचार्य, उपाध्याय, साधु, दर्शन, ज्ञान, चारित्र, तप। ये जो नौ पद है, इस नौ पद की आराधना करते करते पुण्य के उदय काल में और ऐसा नया पुण्य उपार्जन किया कि नौ नौ के आंकड़े से वो जुड़ गए। और श्रीपाल महाराजा की जो नौपद यानी कि सिद्ध चक्र भगवान की आराधना करते करते और उन्हें जीवन में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, नौ नौ रानियां प्राप्त हुई।
वो नौ रानियां के भरतार हुए। इतना ही नहीं, उन्हें नौ राज्य की प्राप्ति हुई। सिर्फ खुद का राज्य ऐसे नहीं, जहां जहां गए वहां वहां का राज्य भी उन्हें प्राप्त होता गया। और वो एक दिन वो नौ राज्य के अधिपति महाराजा यानी कि महाराजा राजा बने, वो बड़े सबसे सम्राट बने। तो ऐसे देखो, नौपद की आराधना करने से पुण्य का उदय था, इसीलिए तो नौपद की आराधना उनको भाई, इसीलिए तो वो धर्म आराधना उनको, उस आराधना में उनका मन लिप्त हो गया। और ये नौपद की आराधना का पुण्य का प्रभाव देखो कि इस ऐसा पुण्य के जिससे वापस नया पुण्य उपार्जन किया तो उन्हें सुख, साहिबी, राज्य, रिद्धि, सिद्धि, समृद्धि, उन्हें सब कुछ ए वन क्वालिटी का मिला। नौ पत्नी मिली, नौ राज्य मिले, और कहते हैं कि नौवे भव में मोक्ष मिलने वाला है। जिस श्रीपाल मैना सुंदर की हम हर बार होली के दिनों में, आंसू और चैत्री होली के दिनों में उनको याद करते हैं और उनके गुणगान गाते हैं, भले वो दीक्षा नहीं ले पाए लेकिन फिर भी देखो श्रीपाल और मैना सुंदरी आज भी उनके कीर्तन हम गाते हैं, बड़ी बड़ी सज्जा हम ललकारते हैं, श्रीपाल ने मैना सुंदरी रे लोल, ऐसे करके उनके हम कितने हम स्तवन और सज्जाएं में उनको बार बार याद करते हैं, उन्हें हम स्तुति स्तवनों में उसमें हम, हम थोड़े छोड़े में उनको याद करते हैं। तो ये क्यों हुआ? ये था पुण्यानुबंधी पुण्य। ये ऐसा पुण्य जिसके उदय काल में उन्होंने अपने उस सत्ता का, उस संपत्ति का उन्होंने गैर इस्तेमाल नहीं किया और उन्होंने उससे वापस नया पुण्य उपार्जन किया। इसका मतलब इस पुण्यानुबंधी पुण्य का फल होता है कि इंसान इस भव में भी वो सुखी होता है और उससे वो अगले जन्म में भी वो वापस वो सुख उत्पन्न करता है, वो वापस वो सुखी बनता है। आपके पास प्रभावना में समझ लो कि आपके पास सौ रुपए की आज प्रभावना थी और आपको सौ रुपए की प्रभावना आज मिली। सौ रुपए की प्रभावना मिलने के बाद आपने सोचा सौ रुपए में करूं क्या, चलो एक काम करता हूं, ये सौ रुपए मैं आज मंदिर गया हूं तो मंदिर में भगवान के भंडार में मैं डालता हूं। आज भगवान को मैं सौ रुपए अर्पण करता हूं, आज सौ रुपए के मैं पुष्प लेकर भगवान के पुष्प पूजा करता हूं। लाओ आज किसी गरीब बेचारा भूखा है, लाओ उसे एक सौ रुपए में उसको मैं खाना खिलाता हूं। यानी आपने क्या किया, सौ रुपए की प्रभावना आपको पुण्य से प्राप्त हुई और वही प्रभावना जो आपके जो आपके हक की प्रभावना थी, लेकिन आपने उसको आपके लिए स्वयं के लिए इस्तेमाल न करते हुए उससे आपने वापस सुकृत यानी कि नया पुण्य उपार्जन किया। ये क्या हुआ? तो इसको कहते हैं पुण्यानुबंधी पुण्य।
शरीर भी हमें मिला है ना, ये शरीर भी हमें पुण्यानुबंधी पुण्य बन सकता है। कैसे? जैसे कल मैंने आपको बताया कि सनत कुमार चक्रवर्ती, ये सनत कुमार चक्रवर्ती ने जिस तरह से अपने एक चक्रवर्ती होते हुए भी पाप का उदय काल हुआ तो एक साथ में सोलह सोलह प्रकार के रोग शरीर में उत्पन्न हो गए। लेकिन जब उन्होंने इस संसार की, इस देह की असारता को पहचान लिया और उन्होंने इस देह से साधना करने का निश्चय किया, इतने बड़े सम्राट चक्रवर्ती जो कहलाते सनत कुमार चक्रवर्ती, और ऐसे सनत कुमार चक्रवर्ती बत्तीस हजार देश के मालिक होते हैं, छियानवे करोड़ गांव के जो अधिपति होते हैं, चौदह चौदह रत्नम जिनके सेवा में हाजिर होते हैं, सोलह हजार यक्ष जिनकी सेवा में खड़े पैर हाजिर होते हैं, और चौसठ हजार रानियों के भरतार हैं। और ऐसे महाधनवान महाभोगी जिनको कहते हैं, ऐसे चक्रवर्ती सनत कुमार, और संसार को अलविदा कर कर और दीक्षा लेकर संयम के पद पर आगे निकल गए। और सात सौ साल तक उन्होंने जो घोराती घोर जो तप किया, जो साधना की, जो आराधना की, जो तपस्या की, जो ध्यान किया, और उसके प्रभाव से उनके शरीर के अशुचि में भी एक ऐसी लब्धि शक्ति उत्पन्न हुई। जब वो देवलोक के देव आते हैं, चलो हम आपके रोग दूर कर देते हैं। सात सौ सात सौ साल तक इन रोगों को उन्होंने सोलह सोलह महारोगों को सहन किया, और आज वो देवता आए हैं कि लाओ हम आपका रोग हम दूर करते हैं। सनत कुमार ने सिर्फ अपनी उंगली को थूक लगाया और देखा देखा तो पूरी उंगली सुवर्ण हो गई, सोने की हो गई। तो सनत कुमार ने कहा कि अब तो मेरी थूक में भी वो शक्ति उत्पन्न हो चुकी है कि मैं मेरे पूरे शरीर को मैं सुवर्णमय बना सकता हूं, कांतिमय बना सकता हूं। लेकिन नहीं, जिस शरीर से मैंने आज तक पाप किया है, अब उस शरीर से मुझे सिर्फ और सिर्फ साधना करनी है। यानी शरीर जो मुझे मिला है ना, ये पांचें इंद्रिय जो मुझे मिली है वो अनंत पुण्य से प्राप्त हुई है। और आज उस पुण्य से प्राप्त इन इंद्रियों को अगर मैं उसका अगर भोग मैं अगर इस्तेमाल करूंगा तो वो मेरा पाप में रूपांतरित हो जाएगा, और मुझे नया पाप बंद नहीं करना है, मुझे तो कर्म की निर्जरा करनी है, बंद होना ही है तो पुण्य का बंद होना चाहिए। और इसीलिए कहते हैं वो पुण्यानुबंधी पुण्य के वापस इस शरीर से नया पुण्य उपार्जन किया। शरीर मिला है पुण्य से, और उस पुण्य से मिला शरीर को साधना में जुड़कर उन्होंने नया पुण्य उपार्जन किया। और ऐसे सनत कुमार चक्रवर्ती, तो कल ही हमने उनकी घटना सुनी कि कैसे अचानक रोग उत्पन्न हुए, पाप का उदय काल हुआ, लेकिन वापस उस साधना में जुड़ गए तो पुण्य में रूपांतरित कर दिया। और ये शरीर जो पांचों इंद्रियों की पटुता जो मिली है और उसका सही इस्तेमाल करने से पुण्यानुबंधी पुण्य हुआ। हम क्या कर रहे हैं? पहले हम चतुर्भंगी को समझने के बाद फिर पता चलेगा कि हम क्या कर रहे हैं।
पाप पुण्यानुबंधी पुण्य के बाद दूसरा स्टेप हम लेते हैं पापानुबंधी पुण्य। पुण्य से मिला, पुण्य से प्राप्त हुआ और उसका हमने अनुबंध पाप में कर दिया। वो कैसे? सौ रुपए की नोट मिली और उस सौ रुपए की नोट, चलो आज प्रभावना में सौ रुपए मिले हैं, चलो होटल में जाकर आज जलेबी फाफड़ा खाकर आते हैं। क्या किया आपने? अभक्ष्य खा के आए आप। सौ रुपए से कहीं ना कहीं आपने जुआ खेला। सौ रुपए तो मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं, फिर सौ, हजार, लाख, दो लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक करोड़, जो भी आप, आपको मिली लक्ष्मी, आपको मिली संपत्ति, आपको मिला ये शरीर, आपको मिली आंखें, इन आंखों से आपने भगवान के दर्शन किए, पुण्यानुबंधी पुण्य। और अगर यही पुण्य से मिली आंख, पुण्य से प्राप्त हुई है, लेकिन अगर इन्हीं आंखों से आपने किसी की गलतियां देखी, यानी आपने इस आंखों को, आपने आंखों का दुरुपयोग किया, आपने आपकी संपत्ति का मिसयूज किया, आप क्या कर रहे हो पता है? जो मिला है वो पुण्य से मिला है, लेकिन उसका अनुबंध आप पाप में कर रहे हो, और इसीलिए उसको पापानुबंधी पुण्य कहते हैं। पाप का अनुबंध कराने वाला पुण्य। और ऐसा पुण्य किस काम का जो आपको पाप में लेकर जाए? ऐसी संपत्ति किस काम की कि आपको डुबो दे? वो मम्मन सेठ, मम्मन सेठ के पास इतनी अढलक, इतनी जबरदस्त संपत्ति थी, दोम दोम साहिबी थी। क्या मतलब उस संपत्ति का? ना तो किसी गरीब को काम में आई वो संपत्ति, ना कभी कोई धर्मदान के अंदर काम में आई, ना कोई मंदिर बनाने में, ना किसी उपासना निर्माण में, या कहीं पर भी कोई मानवता का कार्य नहीं, धार्मिक कोई कार्य नहीं, सिर्फ बस वो इकट्ठा करते करते गया करते गया और आखिर में मरकर वो मम्मन सेठ इतनी संपत्ति मिलने के बावजूद भी पैसा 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 करता हुआ मरकर सातवीं नरक के अंदर चला गया। सातवीं नरक के अंदर। क्या मतलब? ये ऐसा पुण्य किस काम का कि जो आपको अनुबंध पाप में लेके जाए, आपकी दुर्गति करे। आपने आंखों से भगवान के दर्शन किए, पुण्यानुबंधी पुण्य, और पुण्य से मिली इन आंखों का आपने मिसयूज किया। आपने इसी आंखों से टीवी देखा, आपने विभत्स दृश्य देखे, किसी का रूप देखा, किसी की गलतियां देखी, क्या हुआ? आपने इस आंखों का मिसयूज किया तो वो क्या हुआ? पापानुबंधी पुण्य। पुण्य से आंख मिली, गलत इस्तेमाल किया तो उसका अनुबंध गलत हो गया, अगले जन्म में आपको आंख नहीं मिलेगी। ये कान जो आपको मिले बड़े पुण्य से मिले हैं, लेकिन आपको किसी की निंदा सुनना बहुत अच्छा लगता है। बार बार कोई आपके सामने आकर किसी की निंदा करता है, आपको बड़ी आपको बड़ी मजा आती है निंदा सुनने में और निंदा करने में।
यानी आपने इस कान का क्या किया? जो कान आपको किसी के सद्गुण सुनने के लिए मिले हैं, भगवान की वाणी सुनने के लिए मिले हैं, और इस कान से आपने किसी की निंदा सुनी, आपने ऐसा संगीत सुना कि जो आपको सुनना नहीं चाहिए, आपकी इंद्रियों को बहकाने वाला संगीत, ये जो पॉप संगीत, ये म्यूजिक जिससे आपकी इंद्रिय बहक बहक उठती है और आप विभत्स नाचने लगते हैं, नहीं तो ये कान का आपने दुरुपयोग किया और इसलिए आपका ये अनुबंध कहाँ होगा? ये अनुबंध होगा पाप में। इसलिए दूसरे जन्म में आपको कभी कान नहीं मिलेंगे। अरे कोई अगर आपके सामने अगर कोई निंदा कर रहा है, अगर कोई किसी की अगर कोई गलत बातें कर रहा है, सुना रहा है आपको, आप बोल दो उसको, भाई आज नहीं, आज नहीं कल, आज दुकान बंद है। अरे भाई मेरी बात तो सुन, तेरे को मालूम है इस भैया के, इस, इस भाई के घर पे क्या हुआ, इस बहन के घर पे क्या हुआ? अरे भाई बोला ना आज दुकान बंद है, आज नहीं कल आना, आज दुकान बंद है। कोई भी आपको आपके सामने आकर निंदा करता है ना, आपको यही डायलॉग आपको बोलना है। आज आज के प्रवचन में इतना सीख लेना, अब इतना ही बोलना, आज दुकान बंद है। वो बोल रहे हैं अरे भाई दुकान से क्या लेना देना, मेरी बात तो सुन। बोला ना आज दुकान बंद है। क्या बोलेंगे आप? आज दो यानी दो कान बंद है, मुझे कुछ नहीं सुनना है, मुझे सिर्फ मेरे भगवान की वाणी सुननी है, मुझे भगवान की वाणी गानी है, मुझे भगवान के स्तवना करनी है, मुझे कुछ अच्छा सुकृत करना है, क्योंकि मुझे पापानुबंधी पुण्य नहीं चाहिए, मुझे पुण्यानुबंधी पुण्य उपार्जन करना है। और कैसे आगे और भी चतुर्भंगी को सुनने के लिए हम प्रयत्न करेंगे, बाकी का अधिकार। आज पूज्यपाद सागर जी महाराज का जन्मदिन है और इसीलिए हम पूज्यपाद आगमोद्धारक सागर जी महाराज यानी कि आगम आनंद सागर सुरेश्वर जी महाराजा, और उनके हम जय बुलाते हैं। बोलो पूज्यपाद आगमोद्धारक आनंद सागर सुरेश्वर जी महाराज की जय हो। जय गिरिराज, जय आदिनाथ, जय गुरुदेव।
चातुर्मास स्थल श्री गोटीवाला ओसवाल जैन संघ, शुक्रवार पेठ, पुणे। प्रवचन के लाभार्थी वहीलाल देहगाम निवासी मातोश्री ताराबेन कांतिलाल शाह परिवार अमेरिका, सौभाग्यवती रूपाबेन जयंत भाई शाह परिवार अमेरिका, महुआ निवासी शासन रत्न महेंद्र भाई दलीचंद जी दोषी परिवार, सौभाग्यवती हंसाबेन महेंद्र भाई दोषी, सुपुत्र विजय निमेश निखिल, फर्म टिटबिट मसाला, वाशी, नवी मुंबई। मंडार निवासी सौभाग्यवती नैनाबेन मुकेश जी शाह परिवार पुणे, आहोर निवासी सौभाग्यवती पुष्पाबेन प्रकाश जी जिमावत परिवार पुणे, सौभाग्यवती शिल्पाबेन हरेश भाई लाखानी परिवार कांदिवली।